हेलो दोस्तों संख्या पद्धति यानि नंबर सिस्टम्स के इस वीडियो में आपका स्वागत है पिछले वीडियो में हमने दो पर्मे संख्याओं के बीच अपर्मे संख्याओं ग्याद करना सीखा आज हम उसी से संबंधित कुछ और तत्यों पर चर्चा करेंगे चलिए शुरू करते हैं बताईए कि दी गई दश्मलो संख्याओं में से कौन सी अपर्मे संख्या पर्मे संख्या 2.21 और 2.23 के बीच स्थित है उत्तर काफी आसान है आप वीडियो पॉस करके इसका उत्तर सोच सकते हैं सबसे पहला विकल्प इन दोनों संख्याओं के बीच स्थित है लेकिन वह अपर्मे नहीं बलकि पर्मे संख्या है दूसरा विकल्प एक अपर्मे संख्या है और देखने में लग रहा है कि यह इन दोनों संख्याओं के बीच में है अगर हम केवल दश्मलों के दाहिनी ओर देखें तो और अगर हम अपना ध्यान दश्मलों के बाई ओर ले जाएं तो वहाँ एक है यानि यह इनके बीच स्थित नहीं है और अब बचा हुआ विकल्प है C जो एक अपरिमे संख्या है और इन दोनों परिमे संख्याओं के बीच स्थित है तो दोस्तों उत्तर देने से पहले प्रश्न अच्छे से पढ़ें और उत्तर चुनते समय हर एक विकल्प पर पूरा ध्यान दें इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करते हैं इस सत्र में हमने परिमे संख्याओं के बीच स्थित और परिमे संख्याओं ग्यात करने से संबंधित कुछ और तथियों पर चर्चा की मिलते हैं अगले वीडियो में